दोस्तों, आज मैं आपको GSB के ऐसे नौ पॉइंट बताने जा रहा हूँ कि जब भी आप रोड में GSB का काम करो, आपको उन पॉइंटों को ध्यान में रख के ही काम करना है। और दूसरी बात, ये जो मैं पॉइंट बता रहा हूँ, मैं अपनी मर्जी से नहीं बता रहा, मैं एज़ पर मोर्थ बता रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहले अब ये चीज़ समझिए कि GSB यूज़ कहाँ होती है। GSB रिजर्व पेमेंट और फ्लेक्सिबल पेमेंट दोनों में यूज़ होती है और इसका काम होता है एज ए ड्रेनेज लेयर, और ये फिल्टर मीडिया और ड्रेनेज लेयर का काम करती है। मोर्थ में GSB का सेक्शन है 400 और इसका क्लोज है 401। अब बात कर लेते हैं इसके मटेरियल की, मतलब इसमें किस टाइप का मटेरियल यूज़ होता है। इसमें आप एग्रीगेट का यूज़ कर सकते हैं, नेचुरल सैंड यूज़ कर सकते हैं और क्रश्ड ग्रेवल भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो नहीं यूज़ करना है, आपको राउंड टाइप का राउंड मटेरियल यूज़ नहीं करना है और किसी भी तरह की सॉइल को यूज़ नहीं करना है। अगर हम इसके मटेरियल की बात करें तो 75 माइक्रोन से लेकर 75 एम एम तक इसमें मटेरियल होता है। अगर 75 एम एम से ज़्यादा ओवर साइज है तो आपको उसको नहीं डालना है, आपको उसको तोड़ कर डालना है। और एक बात हमेशा याद रखना, GSB में छः ग्रेड होते हैं, लेकिन इन ग्रेडों को कहाँ कहाँ यूज़ करना है वो आपके रोड के डिज़ाइन के ऊपर डिपेंड रहता है। अब करते हैं दूसरे पॉइंट की बात। दोस्तों, GSB जब आप लेइंग करते हो तो आपको उसमें एक चीज़ का ध्यान रखना कि जो आपने लेयर डालनी है वो आपको डेढ़ सौ एम एम से कम नहीं डालनी है। एज़ पर मोर्थ आपको डेढ़ सौ एम एम से कम लेयर नहीं डालनी है GSB की। और अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा लेयर डालो, आप ढाई सौ तक लेयर डाल सकते हो, लेकिन तब डाल सकते हो जब आपके पास आठ से दस टन का वाइब्रेटर रोलर हो। और रोलिंग करते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जो आपकी रोलिंग होती है वो वन थर्ड में होती है। वन थर्ड का मतलब ये होता है कि आपको एज से रोलिंग स्टार्ट करनी है और करते करते आपको सेंटर की तरफ जाना है, ठीक है। और जो आपकी रोलर की स्पीड है वो आपकी पाँच किलोमीटर पर आवर से कम रहनी चाहिए, तभी आपको जो आप डेंसिटी चाहते हो आप अचीव कर पाओगे। दोस्तों, हम तीसरी बात कर लेते हैं डेंसिटी की। जो आपकी डेंसिटी रहती है वो आपके ओ एम सी के ऊपर डिपेंड रहती है, मतलब आपकी GSB में मॉइस्चर कितना है, ठीक है। जो इसकी डेंसिटी है वो आपकी 98% आनी चाहिए, इससे कम आपकी डेंसिटी नहीं आनी चाहिए। चौथा पॉइंट, चौथा पॉइंट है ओ एम सी। ओ एम सी क्या होता है? ओ एम सी होता है ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट। जो GSB का ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट है वो आपके लैब के अकॉर्डिंग रहता है। एवरेज इसकी छः से सात परसेंट होता है। अगर आप ओएमसी के हिसाब से GSB में पानी लगाओगे तब आपकी डेंसिटी पूरी मिलेगी। अगर आप ज़्यादा पानी लगा दोगे तब भी आपको डेंसिटी नहीं मिलेगी, अगर आप कम पानी लगा दोगे तब भी आपको डेंसिटी नहीं मिलेगी। इसलिए जब भी आप GSB में या सब ग्रेड में कहीं भी आप पानी लगाओ, आपको ओएमसी के हिसाब से ही चलना पड़ेगा। और ओएमसी आपका हर जगह अलग अलग मिलेगा, सब ग्रेड का अलग रहता है, GSB का अलग रहता है, वो आपको अपनी लैब से पता करना पड़ेगा। पांचवा पॉइंट, इसमें हम बात कर लेते हैं GSB के टेस्टों की। पहला टेस्ट होता है एआईवी टेस्ट, यानी कि एग्रीगेट इम्पैक्ट वैल्यू। इसमें क्या होता है, इसमें हमें एग्रीगेट की स्ट्रेंथ का पता लगता है, जो हमारी 40% मैक्सिमम रहनी चाहिए। लिक्विड लिमिट, ये हमारा मैक्सिमम 25% रहना चाहिए। प्लास्टिसिटी इंडेक्स, ये हमारा मैक्सिमम 6% रहना चाहिए। और C B R, C B R यानी कि इसकी फुल फॉर्म होती है कैलिफोर्निया बेरिंग रेशियो, हमारा 30% से कम नहीं होना चाहिए। मिनिमम आपका जो सी बी आर होता है GSB का वो 30% होना चाहिए। सब ग्रेड का सी बी आर अलग रहेगा, इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। और जो इसकी डेंसिटी होती है GSB की वो 98% होनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों इसका एक टेस्ट और होता है ग्रेडेशन का। जो ग्रेडेशन का टेस्ट होता है हमें उसमें पता लगता है कि जो हमने GSB में मटेरियल यूज़ किया है उसकी परसेंटेज कितनी है, मतलब सैंड कितने परसेंट है, 20 कितने परसेंट है, 40 कितने परसेंट है, ठीक है। तो इस टेस्ट में आपको हर मटेरियल के साइज के हिसाब से उसकी परसेंटेज का पता लगता है। सिक्स पॉइंट है लेवल टॉलरेंस। मान लीजिए आपने GSB का बेड बनाया और उसमें कहीं आपका लेवल जो है दस एम डाउन रह गया, कहीं आपका लेवल दस एम अप रह गया, तो इसको बोला जाता है लेवल टॉलरेंस। तो इसमें जो लेवल टॉलरेंस रहती है वो आपकी प्लस माइनस दस एम रहेगी। आपका बेड अगर दस एम डाउन होगा तब भी आपका पास हो जाएगा, अगर आपका बेड दस एम अप भी होगा तब भी आपका बेड पास हो जाएगा। इससे ज़्यादा इससे कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं सातवें पॉइंट स्प्रेडिंग की, मतलब GSB को आपने लिंक कैसे करना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक बात को ध्यान से सुनना कि अगर आपकी GSB की थिकनेस डेढ़ सौ एम एम है एज पर ड्राइंग, तो आपको लूज डेढ़ सौ नहीं डालना, आपको लूज उसे एक सौ पचहत्तर एम डालना पड़ेगा, ठीक है। इसमें कंपैक्शन फैक्टर लगाना पड़ेगा। तो अगर आप एक सौ पचहत्तर एम थिकनेस लूज डालोगे तब उसमें पानी लगेगा, रोलर चलेगा, वो कंपैक्ट होकर आपकी डेढ़ सौ एम रह जाएगी। अगर आप पहले ही डेढ़ सौ रख के चलोगे तो आपकी कंपैक्ट होकर एक सौ पच्चीस, एक सौ तीस रह जाएगी वो GSB. तो ये स्प्रेडिंग के समय आपको खास इस बात का ध्यान रखना है और दूसरा विड्थ का ध्यान रखना है, कहीं आपकी GSB विड्थ से विड्थ जो आपकी है उससे ज़्यादा तो नहीं डल रही है। आठवां पॉइंट, अगर कहीं रोड पर ऐसी जगह पे आपका रेजिंग पोर्शन है कि आपको रोड को हाइट करना है, तो आप क्या बीसी के ऊपर सीधी GSB डाल सकते हो?
तो इसका आंसर है नहीं। किस कंडीशन में डालना है वो मैं बताता हूँ। अगर आपकी बीसी है उसको या तो आपको रिमूव करना पड़ेगा या आपको हेक्सावेटर से उसमें कट मारने पड़ेंगे थोड़ी थोड़ी दूरी पे। कट इसलिए मारने हैं ताकि आप GSB उस पर डालो, ऊपर लिंक करो तो वो आप, आपका बॉन्डिंग बना ले, अच्छा एक जॉइंट बना ले। अगर आप उस पर कट नहीं मारोगे, सीधा ऐसे GSB डाल दोगे तो वो उनका बॉन्ड नहीं बनेगा, ठीक है। तो GSB अगर आपको बीसी के ऊपर डालनी है, कोई रेजिंग पोर्शन है, आपको जो आपकी बीसी है उसको रिमूव करना पड़ेगा या आपको उसमें कट मारने पड़ेंगे हेक्सावेटर से। नाइन पॉइंट है GSB की क्वांटिटी की। इसकी क्वांटिटी निकालनी कैसी है? इसकी क्वांटिटी क्यूबिक मीटर में निकलती है, length into width into height. जितना आपका एम क्यू आ गया, क्यूबिक मीटर आया, उसको आप मल्टीप्लाई कर दो इसकी एम डी डी से, तो आपका वो GSB टन में निकल आएगा। तो दोस्तों ये मैंने नौ पॉइंट है जो मैंने आपको बताए हैं। आपको GSB का काम करते समय इन पॉइंटों को ध्यान में रख के ही काम करना है। ये बहुत टेक्निकल पॉइंट है, एज़ पर morth है, और इंटरव्यू में भी इस GSB के रिलेटेड आपको यही पॉइंट पूछे जाएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you friends.